Hello and welcome to Magnet Brains. मैं रिया चौहान आपकी होस्ट और NTSE social science के लिए आपकी दोस्त आज आपके लिए लेकर आई हूँ अगला टॉपिक जो कि है culture, science and literature. तो इसमें बेसिकली हम क्या बात करने वाले हैं, जो एंशिएंट वाले पार्ट में सिक्स्थ एनसीईआरटी में हमने पूरा एंशिएंट जो है वो हम कवर कर चुके हैं। मोस्ट ऑफ द चीज़ हमने बिल्कुल जो जो इम्पोर्टेंट है उनके ऊपर खास ध्यान देते हुए हमने बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली है। इसके बाद में हम लोग मेडिवल के ऊपर जंप करने वाले हैं, लेकिन इतने वाले हिस्से में जो हमने अलग-अलग कल्चर्स देखे, science के बारे में हम बात करेंगे, किस तरीके की literature थी, किस तरीके की किताबें लिखी गई, किस तरीके की कहानियाँ बताई गई, है ना, उन सब के बारे में हमको इस टॉपिक में पढ़ना ज़रूरी है। इसी में आप रामायण, महाभारत, तमिल एपिक, इनके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी आपको मिलेगी कि किस तरीके से किताबें लिखी गई, किसने कौन सी किताबें लिखी और क्या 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 सारा कुछ चल रहा था, समझ गए। तो अभी हम शुरुआत में हम क्या पढ़ते हैं, इसको अगर हमको शुरुआत करना है इस टॉपिक को, तो शुरुआत में हम बात करते हैं कि जब हमने, अम, इंडस वैली सिविलाइजेशन और ये देखा था और कुछ कुछ चीज़ें हमने देखी थी, तो हमने ऐसा देखा था कि ब्रॉन्ज वगैरह में चीज़ें जो है वो बनने लगी थी। ब्रॉन्ज कैसे बनाया था, कॉपर और टिन मिला के। तो तब के लोग कॉपर और टिन से भी मिलाकर एक मेटल बनाने की शुरुआत उन्होंने कर दी थी, मेटलर्जी की शुरुआत हो गई थी, है ना। तो अब इसके बाद से जब हम चीज़ें पढ़ेंगे ना, तो इसमें आपको आयरन, उसके थोड़ी दिन थोड़ी टाइम बाद हमको आयरन के भी कुछ कुछ, अ, ऐसे, अ, मिले थे एविडेंसेस, लेकिन अब जो है वो आपकी बहुत सारी चीज़ों में आप देखोगे कि आयरन का काम होना ज़्यादा शुरू हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपको एक पिल्लर दिख रहा है। ये पिल्लर कहाँ पर है भैया? ये पिल्लर जो है वो मदिर-, मदुराई में है ना, मदुराई में ये पिल्लर है और इसको कहते हैं iron pillar. तो ये इतना बढ़िया पिल्लर बना हुआ है, it is iron pillar at Madurai Delhi. क्या है भैया इसके स्पेसिफिकेशन क्या है? 7.2 मीटर की ऊंचाई का है, 3 टन इसका वेट है और करीब 150 साल पहले ये मदुरई में दिल्ली में बना था, है ना। अब हमको डेट कैसे बताइए कितने साल पहले बना था, तो इसके ऊपर ना कुछ कुछ ऐसे इंस्क्रिप्शन भी लिखे हुए हैं, कुछ कुछ इंस्क्रिप्शन की हम बात करते हुए आ ही रहे हैं। तो इसके ऊपर ना इंस्क्रिप्शन भी लिखे हुए हैं जिसके अंदर एक चंद्र नाम के राजा का उल्लेख किया गया है। किसका? रूलर चंद्र, जो कि गुप्ता डायनेस्टी को बिलोंग करते थे, है ना। तो चंद्रगुप्त होंगे, मतलब कुछ ऐसा चंद्र नाम उन्होंने चंद्रगुप्त लिखा है, गुप्ता डायनेस्टी को बता रखा है, तो हमको पता है कि गुप्ता डायनेस्टी किस समय की थी, तो उस हिसाब से हम समझ सकते हैं कि कितने साल ये पुराना है। अब इसकी खासियत क्या है? क्या है मैम, पिलर तो आयरन के बहुत सारे बने होंगे, ऐसा क्या है इसके अंदर बढ़ाने का, या क्या है इसमें से क्या बताना चाह रहे हो? बताना ये चाह रहे हैं कि आयरन एज की शुरुआत भी हो चुकी थी और साथ ही में क्या हो रहा था ना कि ये इतनी अच्छी क्वालिटी का आयरन था, कि इसमें इतने साल हो गए अभी तक जंग नहीं लगी। आयरन में कितनी जल्दी जंग लगती है और वो भी खुले में रहता है भाई, पानी वानी बारिश हवा मॉइस्चर सब चीज़ इसके ऊपर अटैक होती है, धूप धूल सारा कुछ, जंग इसमें अभी तक नहीं लगी। तो सोचो कितनी हाई क्वालिटी का होगा। It is remarkable example of skill of Indian craftsman. हमारे यहाँ के जो क्राफ्टमैन थे उनकी स्किल का ये एक रिमार्केबल एग्जाम्पल है, दर्शनीय एग्जाम्पल है कि मतलब कितनी बढ़िया तरीके की चीज़ें हमारे देश में हमको एक culture हेरिटेज के रूप में देखने को मिलती है और क्वालिटी कितनी अच्छी है। तो इसलिए आपको इस चीज़ के बारे में समझना ज़रूरी है। iron pillar समझ लिया, स्तूपा की हम बात करते हैं। स्तूप क्या होते हैं? आपने देखा होगा कि ऐसे स्तूपा जैसे ही बोलते हैं ना तो आपको ये वाला सांची का स्तूप याद आता है, है ना, कि मतलब इमेजिन हम इसी को फटाक से ऐसा कर लेते हैं कि इस तरीके का होगा। तो ये जो है ये स्तूपा जो है इनका कुछ आर्किटेक्चर इस तरीके से होता था, किस तरीके से बनाया जाता था उसके बारे में हम देख लेते हैं। स्तूपा जो है ये वर्ड कहाँ से आया है? It comes from the word, मतलब ऐसा माउंड जो होता है ना, ऐसे माउंड करके कुछ बनाना, उससे ये वर्ड निकला है स्तूपा, और इनको स्तूपा हम कहते हैं। अलग अलग तरीके के हमको देखने को मिलेंगे। हम बहुत सारे अलग अलग जगह के स्तूपा के बारे में बात करेंगे ना तो कुछ छोटे होंगे, स्मॉल होंगे, कुछ बड़े होंगे, मतलब लंबे होंगे और बड़े होंगे। तो अलग अलग तरीके के स्तूपा जो है वो हमको देखने को मिलते हैं सभी में। लेकिन एक फीचर जो है वो कॉमन होता है। क्या फीचर कॉमन होता है कि एक स्मॉल बॉक्स रखा जाता है एट द सेंटर, यानी कि हार्ट ऑफ स्तूपा। अब इनका जो सेंटर होगा ना, इसका जो सेंटर होगा, हार्ट ऑफ स्तूपा होगा, वहां पर एक कॉमन सा बॉक्स, हर स्तूपा में ये चीज़ होती है, ये कॉमन, भले छोटा हो, बड़ा हो, लंबा हो, चौड़ा हो, कुछ भी हो, लेकिन इनके अंदर एक कॉमन फीचर होता है कि एक हार्ट ऑफ जो स्तूपा, जो सेंटर होता है स्तूपा का, उसके अंदर एक बॉक्स रखा जाता है। उसके, उस बॉक्स में क्या होता है, कुछ खजाना वजाना नहीं, उसके अंदर आ, कुछ एशेज हो सकती हैं, जैसे कि मान लीजिए कि बुद्धा की एशेज हो सकती हैं, या फिर टीथ हो सकते हैं, या फिर उनके फॉलोअर्स जो बड़े-बड़े लोग जो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट उभर के आए तो उनके कुछ अंश, शारीरिक शरीर के कुछ अंश जैसे जो बहुत पुराने हो गए उनको रखा सकता है, ऐसे सहेज के रखते हैं ना, जैसे अस्थियाँ होती है कि नहीं अस्थियाँ, तो उस तरीके से आ, उस बॉक्स में सहेज के रखते हैं। और फिर उसके आसपास जैसे जब दर्शन करने आते हैं तो परिक्रमा वगैरह लगाना, तो एक ये रिलीजियस तरीके से ये चीज़ हमको देखने को मिलती है। तो ये कॉमन चीज़ होती है। यदि एमसीक्यू में आ जाता है कि बहुत सारे तरीके के स्तूपा होते हैं, इसके अंदर कॉमन फैक्टर क्या होता है, कॉमन फीचर क्या होता है, तो आपको ये बताना है कि it is small box at centres और at the heart of stupa. ठीक है, many contain bodily remains, example teeth, bone, ashes. Bodily remains कैसे कैसे, जैसे किसी की टीथ, टीथ भी हो सकती है, जो भी बचा है एक स्मृति में उसको हम उस बॉक्स के अंदर रखते हैं और फिर उनको स्तूपा के सेंटर में रखा जाता है। समझ गए कि नहीं समझ गए, है ना। और बुद्धा किस किस का हो सकता है? बुद्धा के हो सकते हैं, उनके फॉलोअर्स के हो सकते हैं, प्रीशियस कुछ स्टोन्स हो सकते हैं, कॉइन्स हो सकते हैं जो कि इन्होंने यूज़ किए हो, इनके कहीं ना कहीं इनसे छुए हुए हों या इनके यूज़, इनकी जो, जो भी चीज़ें ये यूज़ करते थे इनसे जुड़ी हो, उनको हम सहेज कर उसके अंदर रखा करते हैं। Box known as relic casket covered with earth, उसको फिर अर्थ से कवर कर देते हैं। बॉक्स को कहा क्या जाता है? रेलिक कास्केट कहा जाता है, ठीक है। बाद में जैसे कि अर्थ से कवर कर दिया, उसके ऊपर क्या करो, फिर मड ब्रिक और बेक्ड ब्रिक से उसको अच्छे से पूरा सारा का सारा क्या है टॉप से कवर कर दो। और फिर डोम लाइक स्ट्रक्चर भी हमको स्तूपा में देखने को मिलता है, sometimes covered with carved stone slabs. जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ना, डोम लाइक स्ट्रक्चर क्या होता है, यहाँ पे दिख रहा होगा आपको ये डोम, डोम लाइक स्ट्रक्चर मतलब ये जो पूरा ऐसा गोल बना है ना, ये डोम लाइक स्ट्रक्चर होता है। अब इसके ऊपर आपको बारीक बारीक सी ब्रिक्स देखने को मिल सकती है। तो ये डोम लाइक स्ट्रक्चर बनाया और फिर इसके ऊपर क्या कर दिया, ब्रिक्स छोटी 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 सी कार्व कर करके ब्रिक्स जो है वो लगा दी, या फिर ब्रिक्स जैसी डिजाइनें दे दी। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो ये किसकी बात की हमने, स्तूपा की बात की। अब स्तूपा के आसपास क्या होता है, आप ये मतलब ये टुकड़े टुकड़े में हमको सारी चीज़ें पढ़नी है ताकि हमको जानकारी मिल जाए एक, है ना। तो सुबह के स्तूपा के आसपास अगर आप देखते हो, जैसे ये वाला हिस्सा, ये जो यहाँ पे दिख रहा है ना, ऐसे गोल होते हुए उधर की साइड में जा रहा है, है ना। तो इसको हम क्या कहते हैं, इसको हम क्या कहते हैं, प्रदक्षिणा पथ, ठीक है। प्रदक्षिणा पथ इसको हम कहते हैं, लेड अराउंड स्तूपा। स्तूपा के आसपास हमको ये देखने को मिलता है, सराउंडेड बाय रेलिंग। उसको रेलिंग से हम क्या करते हैं, ये अंदर वाली साइड है प्रदक्षिणा पथ, उसको रेलिंग से हम कवर कर देते हैं। और लोग यूजुअली यहाँ पे क्या करते हैं, परिक्रमा लगाते हैं। जो डिवोटीज होते हैं ना, जो दर्शन करने के लिए आते हैं या देखने के लिए आते हैं, वो एक रिलीजियस सिंबल की तरह, एक सिंबल की तरह, प्रार्थना की तरह वो क्या करते हैं, आसपास परिक्रमा इसके लगाते हैं उस रास्ते के ऊपर। किस रास्ते के ऊपर, उसको क्या कहा जाता है, प्रदक्षिणा पथ। Entrance to the path was through gateway. अब इसके पथ के अंदर घुसा कैसे जाता है, जाया कैसे जाता है, ये गेटवे है, ये गेटवे आपको दिख रहा है, इस गेटवे से आप अंदर गए तो आपको सीधे वो पथ मिल जाएगा। तो वो पथ के ऊपर आप ऐसे ऐसे गोल गोल करके परिक्रमा लगा सकते हो और आसपास ये जो रेलिंग दिख रही है, इस रेलिंग से उसको कवर किया जाता है। As a mark of devotion, as a mark of devotion, हम अपने मन से श्रद्धा के तौर पर, डिवोशन के तौर पर हम क्या करते हैं, परिक्रमा वहां पर लगाते हैं। Devotees walked around stupa in a clockwise direction. घूमना कभी उल्टा मत। देखा होगा आपने कि अगर कोई मंदिर है, हमको उसकी परिक्रमा लगानी है तो हम कैसे चलते हैं, ऐसे जाते हैं, फिर ऐसे जाके ऐसे घूम के आते हैं। कभी आप ऐसे घूम के जाते हो? नहीं जाते हो ना। क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाया जाता है, उसके पीछे भी कुछ साइंटिफिक रीजन होगा, लेकिन क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाया जाता है। Railing and gateways decorated with sculpture. आप अगर आप देखोगे पुरानी हेरिटेज साइट पे आप जाओगे तो जो रेलिंग होती है ना आसपास की रेलिंग, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हो ये गेटवे है, तो गेटवे के ऊपर भी कुछ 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 ऐसी चीज़ें इंस्क्राइब करी होगी, चीज़ें बनाई होगी, कुछ कहानी या उस समय के लोग, है ना। ये जो ये रेलिंग है या ये वाला ऊपर वाला हिस्सा है, इसके ऊपर भी क्या करते हैं, कुछ कुछ ऐसे कार्व करके या कुछ चीज़ें लिख कर उसको डेकोरेट किया जाता है स्कल्पचर के द्वारा। तो स्तूपा समझ में आया क्या होता है, इनमें कॉमन फीचर क्या होता है, वर्ड कहाँ से आया, माउंड से आया, ठीक है। इट मीन्स माउंट। एंड क्या होता है कि डोम लाइक स्ट्रक्चर ऊपर बनाया जाता है। सेंटर में कॉमन फीचर क्या होता है कि एक बॉक्स रहता है जिसके अंदर रिमेन्स रखे जाते हैं, भले वो बुद्धा के हो, उनके फॉलोअर्स के हो, उनके साथ में यूज़ करी हुई चीज़ें हो, टीथ हो, बोन्स हो, है ना, ऐसे मेमोरी उनको रखा जाता है। सब में कॉमन चीज़ यही होती है। फिर उसको अर्थ से कवर कर दिया जाता है, ब्रिक मड ब्रिक से कवर कर दिया जाता है, ऊपर से डोम बना दिया जाता है, है ना। तो ये स्तूपा की आपको डिज़ाइन बताई। आसपास क्या होता है, प्रदक्षिण पथ होता है, जिससे कि आप क्या कर सकते हो, परिक्रमा लगा सकते हो आसपास आसपास घूम के। परिक्रमा किस तरीके से लगाई जाती है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगाई जाती है। साथ ही साथ जो रेलिंग होती है जिससे प्रदक्षिणा पथ को कवर किया जाता है आसपास से, उस पर क्या होता है ना कि स्कल्पचर बनाए जाते हैं, ऐसी कहानियाँ कुछ लिख दिया, कुछ चीज़ें लिख दी, या फिर कुछ डिज़ाइंस बना दी, या फिर कुछ आ, समझ गए ना आप, ऐसे कार्व करे हुए रहते हैं ऐसे पत्थरों पे, ऐसी चीज़ें बना दी ताकि उससे भी क्या हो, लोग अट्रैक्ट हो, चीज़ें सीखें, उनके बारे में बता दें कि किस समय पे बना था, क्या किया था, समझ गए कि नहीं समझ गए। एक इंपॉर्टेंट साइट कहाँ पे है, अमरावती पे है। इस तरीके से आप अमरावती का स्तूप देख सकते हो। मैग्निफिसेंट स्तूप एग्जिस्टेड, एक बहुत बड़ा काफ़ी अच्छा सा स्तूप वहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। Stone carvings for decorating stupa, करीब 2000 साल ये स्तूप जो है वो पुराना है। आप जैसे स्टोन कार्विंग्स जो मैं आपको बता रही हूँ ना कि स्कल्पचर वगैरह बनाए गए हैं, तो वो किस तरीके से बनाए गए हैं आप देख सकते हो, और कितनी फिनिशिंग से बनाए जाते हैं। बहुत ही ज़्यादा फिनिशिंग से स्टोन कार्विंग जो है वो की जाती है, और कुछ कुछ कहानियाँ दर्शाती हैं, उस समय की चीज़ों को ये दर्शाता है। हम बहुत सारी चीज़ें उसमें से निकाल के एनालाइज करके कि अच्छा यहाँ पे ये चीज़ बनी है, जैसे कि घोड़े बने हैं, हाथी बने हैं, तो आप समझ सकते हो कि उस समय पे बहुत ज़्यादा लोग यूज़ करते हो या फिर रहने लगे हो, घोड़े हाथी को पालने लगे हो। तो ये जो हमको चीज़ें हम हिस्ट्री के बारे में जान पाए ना, वो इन्हीं के थ्रू जान पाए हैं कि इनके ऊपर क्या क्या बना है, क्या क्या लिखा गया है, कौन से राजा के बारे में बताया गया है। तो ये जो जिस, जैसे जिस पत्थर के ऊपर ये चीज़ लिखी है या जिस पत्थर के ऊपर कार्विंग की गई है, तो आर्कियोलॉजिस्ट बता देते हैं कि पत्थर इतने सालों पुराना है, है ना, इतने सालों पुराना है, वो पत्थर पता चल जाएगा, और ये चीज़ लिखी है या इनके बारे में बताया गया है, मतलब ये चीज़ उतने समय पहले, उतने सालों पहले एग्जिस्ट करती थी। समझ गए कि नहीं? तो ये जो हिस्ट्री है ये इन सारी चीज़ों को देख देख के हमने ऐसे अजम्पशन लगाया, अच्छा ऐसा लिखा है, इतने साल पुराना है, तो ऐसा उस समय पे होता होगा, ठीक है। दूसरी बिल्डिंग्स यदि हम देखें बहुत सारी, जैसे कि स्तूपा की हमने बात की, आयरन पिलर की बात की, जैसे कई सारी बिल्डिंग्स हैं। जैसे कि और तरह की आप बिल्डिंग्स की बात करो तो उसमें क्या आ जाती है कि जो बड़े बड़े रॉक के अंदर में से हॉलो किया गया है और केव में बिल्डिंग बनाई गई है। क्यों बनाई गई है? हमने जैनिज्म बुद्धिज्म में बात की थी कि आ, उन लोगों को आ, ऐसे बोला गया था, इवन वर्धमान महावीरा जी ने उनको मेन चीज़ कही थी, क्या कही थी कि ऐसा करो, अगर आपको अहिंसा के पथ पे चलना है या अगर आपको ज़िंदगी के नए रास्तों को समझना है, ज़िंदगी के सच को समझना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, बाहर निकलना पड़ेगा। घर गृहस्थी आपको त्यागनी पड़ेगी, मोह माया आपको त्याग कर, अपने वस्त्र सब कुछ त्याग कर आपको बाहर निकलना पड़ेगा। तो बाहर तो निकल गए, फिर उसके लिए उनको रहने के लिए संघ वगैरह जो है वो बनाए गए थे, है ना, मतलब संघ इकट्ठे होने के लिए संघ वगैरह बनाए गए थे। फिर जो ये लोग भिक्षु भिक्षा वगैरह लेते थे खाने वगैरह के लिए, है ना, भिक्षा लेते थे, तो ऐसे तो ले सकते थे कहीं पर भी टेम्पररी शेल्टर्स, इनके जो इनको इनके जो सपोर्टर्स होते थे वो इनके लिए टेम्परेरी शेल्टर्स तो बना देते, कभी गार्डन पे, कभी कभी केव्स के अंदर ऐसे करके। लेकिन इनको प्रॉब्लम कब आने लगी, जब बारिश होने लगी। तो जब बारिश होने लगी तभी इधर उधर नहीं जा सकते, इनको थोड़ा सा रहने के लिए व्यवस्थित थोड़ी जगह तो चाहिए। अब आप बोलोगे कि घर छुड़वाया और फिर कह रहे हैं कि रहने के लिए व्यवस्थित जगह चाहिए। अरे घर अलग होता है, घर का माहौल अलग होता है, हज़ार रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, बहुत सारी चीज़ें होती है जिससे हमारा नेचर अफेक्ट होता रहता है। वहाँ पर ये सारा काम नहीं करना, पर एक छत तो चाहिए सिर पे, जिसके जिससे हम धूप गर्मी धूल से हम खुद को क्या कर सके, थोड़ा सा बचा सके। तो फिर मोनेस्ट्रीज बनाई गई थी। तो शुरुआत में जो मोनेस्ट्री बनाई गई थी ना, वो कैसे बनाई गई थी, अब ऐसा पहले तो ब्रिक वगैरह होती नहीं थी ना, तो बड़े बड़े पत्थरों को, बड़ी बड़ी ऐसे जो पहाड़ वगैरह होते थे या कहीं पर ऐसी छोटे से ऐसे पत्थर है उसमें से फिर कार्व करके उसको खाली करके उसके अंदर ऐसे मोनेस्ट्रीज जैसे बना दिए, ताकि पत्थर के अंदर तो छत बढ़िया, वो तो परमानेंट छत है, वो तो टूटेगी नहीं, बारिश बाढ़ बाढ़ कुछ भी आ जाए तो। तो वो बढ़िया अच्छे से अंदर रह पाते थे उसके अंदर, है ना। तो अदर बिल्डिंग्स में क्या क्या आते हैं, hollowed out of rock to make artificial caves, sculpture and painted walls. तो वो आ, उनको अच्छे से रखने के लिए शुरुआत तो ये हॉलो केव वगैरह की इसलिए की थी क्योंकि ताकि एक शेल्टर थोड़ा सा मिल जाए, तो शेल्टर मिल जाए तो फिर उसको डेकोरेट भी अच्छे से कर दें, है ना। तो फिर उसके अंदर स्कल्पचर, पेंटिंग्स ऐसी कुछ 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 बनाई गई थी। अपने यहाँ अभी वाली जैसी पेंटिंग नहीं कि कैनवास चाहिए, ब्रश चाहिए, ऐसा चाहिए वैसा चाहिए, उनके तरीके अलग होते थे। और कई सारी ऐसी पेंटिंग्स बनाई गई है। आप अजंता वाली साइड अगर आप देखोगे, अजंता एलोरा केव्स ही हैं, वो केव्स में से ही बनाई गई है, खोद खोद के ऐसी चीज़ें वहाँ पर बनाई हुई है। तो वहाँ पे आप देखोगे तो खूब अंधेरा अंधेरा है अंदर अगर आप जाते हो तो उस समय पर क्या लाइट होती थी, नहीं होती थी। टॉर्चेस की मदद से पेंटिंग्स बनाई गई है अंदर। पेंटिंग के कलर कहाँ से लाए, पेंटिंग के कलर जो है वो प्लांट है, मिनरल है, जैसे कि इंडिगो, आपको पता होगा इंडिगो, इंडिगो के बारे में, ब्लू डाई है ना, उसी से कलर बनाया जाता था, ब्लू कलर। तो वैसे ही ऐसे बहुत सारे कलर प्लांट्स वगैरह थे, मिनरल्स थे।
जिसमें से कलर निकाल कर, मतलब कलर स्क्वीज करके फिर पेंटिंग जो है वो की जाती थी। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो इस तरीके से हॉलो केव्स भी हमको कई सारी देखने को मिली, जैसे हाँ यहाँ पे आप इमेज में देख रहे हो। अब ये क्या, ये पत्थर है, पता है पूरा, ये पूरा पत्थर है। ये पत्थर के अंदर आप देखो इन्होंने पिल्लर कार कर करके बनाया है। तो क्या उस समय पे मशीनें थी कि प्लग के अंदर जिंग कर करके सारा कुछ काट दिया? नहीं ना, उनके अलग ही तरीके होते होंगे यार। देखो आप कितनी, और वो भी फिनिशिंग से, मतलब अभी तो सब वो टाइल वाइल लगा के सारा कुछ कर देते हैं, इन्होंने तो बढ़िया टाइल से भी सुंदर सुंदर ऐसे पिलर्स बना रखे हैं, उसके ऊपर अलग अलग खोद खोद के कार्विंग की गई है एकदम शेप में, कि अगर फेस भी बनाया तो एकदम जॉ लाइन भी अच्छे से दिखनी चाहिए। तो बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बनाई हुई ऐसे केव्स में से, आ, मतलब सॉरी पहाड़ों में से, पत्थरों में से ऐसी केव्स बनाई गई है। अर्लीस्ट हिंदू टेम्पल्स की यदि हम बात करें तो डाइटी सच एज विष्णु, शिवा और दुर्गा, इन माता की या फिर माता पार्वती की, विष्णु जी की, शिव जी की और दुर्गा माता की, ऐसे मतलब उनके लिए मंदिर जो है वो बनाए गए। पुराने मंदिर हमको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेंगे। अहियोल जो अभी हम चालुक्य डायनेस्टी में पढ़ के आए हैं कि उनका कैपिटल था, और मैंने आपको बताया भी था उज्जैन का एग्जाम्पल देके कि अहियोल जो है वो उज्जैन की तरह ही काफ़ी ज़्यादा रिलीजियस साइट जो है वो बन गया था, काफ़ी सारे टेम्पल्स हो गए थे। तो अहियोल में भी आपको बढ़िया सा टेम्पल देखने को मिलेगा। अहियोल का टेम्पल आप यहाँ पे देख सकते हो, ये माता दुर्गा का टेम्पल, ऐसे टेम्पल है। और ये अगर आप देखोगे ना तो ये क्या है, भीतर गाँव में, भीतर गाँव में है, ये वाली साइड भीतर गाँव में है। तो यहाँ पर एक जो टेम्पल्स की यदि हम बात करें तो टेम्पल्स में एक खासियत होती है, क्या? गर्भगृह की खासियत होती है। गर्भगृह की खासियत कैसी होती है, जैसे कि महाकाल बाबा या फिर भगवान के आप जैसे भोलेनाथ जी की अधिकतर आप साइड जहाँ पर देखोगे तो आपको गर्भगृह दिखेगा। गर्भगृह कैसे दिखेगा कि वहां पर मेन उनका आ, या तो उनकी इमेज या फिर उनके जैसे शिवलिंग होता है, है ना, ऐसे नॉर्मल आप शिव जी की गर्भगृह देखोगे तो उसमें शिवलिंग आपको मेन उस जगह पे देखने को मिलेगा। तो ऐसे गर्भगृह क्या होते हैं, गर्भगृह मेन, जैसे मंदिर तो बड़े से भले से बड़े बड़े हो, लेकिन मेन जगह पर जहां पर भगवान की मूर्ति रखी गई है, भगवान की इमेज रखी गई है, उसको क्या कहा जाता है, गर्भगृह कहा जाता है। और गर्भगृह के सिर्फ ठीक ऊपर, बिल्कुल ठीक ऊपर शिखर बनाया जाता है। क्या बनाया जाता है, शिखर। अब आप मंदिरों के ऊपर शिखर देखते हो ना, तो कभी ऐसा मैं सोचना कि कहीं पे भी शिखर बना दो क्या दिखना चाहिए कि मंदिर है, ऐसा नहीं है। शिखर जो है वो सेंटर गर्भगृह जहाँ होता है, जैसे भले गर्भगृह कितना ही नीचे हो और बहुत बड़ा मंदिर बन गया हो, लेकिन शिखर हमेशा देखना गर्भगृह से अलाइनमेंट में होगा बिल्कुल ऊपर। तो वो शिखर की यहाँ पर हमको देखने को मिला कि हिंदू टेम्पल जो है उसके अंदर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें पाई गई, एक तो गर्भगृह, दूसरा शिखर। कौन कौन से भगवान पूजे जाते थे, तो भगवानों की तो बहुत सारी लाइन है हमारे यहाँ पे, तो बहुत सारे देवी देवता हैं।
है ना। आ, तो यहाँ पे हमको विष्णु, शिवा, दुर्गा, पार्वती माता, ऐसे सबके बहुत सारे मंदिर हमको देखने को मिलते हैं। Image of chief deity place, गर्भगृह की यदि हम बात करें तो जो चीफ डाइटी मेन जिन भगवान का मंदिर होता था उनकी इमेज जो है वो रखी जाती थी। Priest perform rituals, devotees offered worship. तो अब ये गर्भगृह में क्या क्या होता था, भगवान की तो मूर्ति रखी जाती थी, लेकिन जो प्रीस्ट होते हैं, जो पंडित पुजारी जो होते हैं, पुजारी जी जो होते हैं, वो क्या करते हैं, उनकी पूजा करते हैं वहाँ पे, और दर्शन करने वाले जो कॉमन लोग हैं वो दर्शन करते हैं, उनको अपनी वर्शिप ऑफर करते हैं भगवान को, है ना। तो बहुत बत्तीस कोटि के देवी देवता है हमारे यहाँ पे, तो एकदम बढ़िया बहुत सारे मंदिर हैं अलग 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 तरीके के। इनसे काम नहीं बन रहा है तो इनसे मांग लो, इनसे काम नहीं बन रहा है तो इनसे मान लो, कोई तो सुन ही लेता है आखिरी में, है ना। तो बहुत सारे देवी देवता हैं, ऐसे बहुत सारे देवी देवताओं के मंदिर भी हमको देखने को मिले। बिल्डिंग शिखर, जो अभी जैसे गर्भगृह की बात की, ऐसे शिखर की यदि हम बात करें तो भीतर गांव पे हम यहाँ देख सकते हैं, जैसे कि भीतर गांव का टेम्पल है, ये आपको क्या दिख रहा है, जैसे यहाँ से गए अंदर तो यहाँ कहीं पे बीच में जो है वो होगी जो चीफ डाइटी है उनकी इमेज, या फिर अगर शिवलिंग होगा तो शिवलिंग होगा, उसके जस्ट ऊपर ही इस तरीके से आपको शिखर देखने को मिलता है। शिखर पे यूजुअली ऐसे झंडे भी रहते हैं, है ना, ऑरेंज कलर के या फिर जो भी जिस तरीके के रेड कलर के झंडे आपको देखने को मिलेंगे, फ्लैग आपको देखने को मिलेंगे। तो शिखर बनाए जाते हैं ऑन द टॉप ऑफ गर्भगृह। ध्यान रखना, शिखर कहाँ बनाए जाते हैं, ऑन द टॉप ऑफ गर्भगृह। Mark this as a sacred place, मतलब कि ये आ, शिखर फिर बन गया ना तो उससे समझ में आ जाता है आसानी से कि ये क्या है, होली प्लेस है, सेक्रेड प्लेस है, भगवान का मंदिर है यहाँ पर, तो चलो दर्शन करने। तो ऐसे शिखरों से यूजुअली हमको पता चल जाता है। लेकिन करा कहाँ पे जाता है, रखा कहाँ पे जाता है, किस पोजीशन पे बनाया जाता है, गर्भगृह के बिल्कुल सीधा का सीधा ऊपर। मंडप भी देखने को मिलते हैं हमारे यहाँ पर, जो आ, मंदिर वगैरह होते हैं उसमें, जहाँ पर लोग इकट्ठे हो सके, सेरेमनीज कर सके, इकट्ठे हो सके, आरती कर सके, पूजन पाठ कर सके भगवान का, सारे इकट्ठे हो गए एकदम बढ़िया तरीके से, भंडारे वगैरह भी चलते हैं। तो मंडप का भी एक ये वाली चीज़ हमको देखने को मिली। तो हिंदू डाइटी के हमको क्या क्या देखने को मिला हिंदू वाले टेम्पल्स में, कि डाइटीज के अलग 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 मंदिर देखने को मिले। गर्भगृह, मंडप और शिखर, ये तीन इंपॉर्टेंट फीचर हमको यहाँ पर देखने को मिले। और जैसे ये स्तूपा बनाते थे या फिर अलग अलग चीज़ें बनाते थे ना, तो इनको टेम्पल, स्तूपा ये सब बनाता कौन था, क्योंकि कितना पैसा लगता था, कितना खर्चा होता था भाई, ऐसे थोड़ी बन जाते हैं कि चलो सारे के सारे मिलके आज क्या करते हैं, आज मंदिर बनाते हैं, ऐसा नहीं कर सकते ना, बहुत पैसा लगता है यार, जगह देखनी पड़ती है, है ना, फिर वो जगह किसकी है पता चला अपन ने मंदिर बना दिया, जिसकी जगह वो आ रहा है, अरे तुमने कैसे बना दिया, तो वो देखना पड़ता है कि जगह भी, मंदिर भी बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं, फिर किस तरीके का मंदिर बनाना है, कौन से भगवान की मूर्ति रखनी है या स्तूपा बनाना है तो क्या करना है, क्योंकि जगह अच्छी होनी चाहिए। भगवान को आप ऐसे या फिर कोई भी जो भी रिलीजियस पर्सन है या फिर जो जो भी डाइटी है उनको आप ऐसे भी कहीं पर भी स्थापना उनकी नहीं कर सकते, अच्छे से जगह देखनी होती है, फिर जो सामान आप उसके अंदर लगा रहे हो वो भी अच्छा होना चाहिए ना, शुद्ध होना चाहिए, मतलब ऐसा नहीं कि कुछ भी कहीं से भी लेकर आपने लगा दिया, घरों वरों में तो सब कुछ चल जाता है, लेकिन भगवान के मंदिर, स्तूपा हो गए, ऐसे इन सारी चीज़ों में बहुत ध्यान देना पड़ता है। तो कौन करता था ये काम, बनाते तो थे इनमें फिर बहुत ज़्यादा दान दक्षिणा भी मिलती थी, लेकिन बनाता कौन था? वो यूजुअली किंग और क्वीन ही बनाते थे, राजा और रानियाँ बनाते थे, क्योंकि बहुत एक्सपेंसिव अफेयर होता था, मतलब ये काफ़ी पैसा लगता था ना इसमें। तो राजा रानी जो है वो यूजुअली इसके एक्सपेंस उठाते थे, एक्सपेंस डन बाय राजा और रानी। अगर स्तूपा बनाना है, मंदिर बनाना है, तो क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले आपको देखना पड़ेगा कि गुड क्वालिटी ऑफ स्टोन मिले। मंदिर आप पुराने जो भी देखोगे ना, पुराने मंदिर सब में स्टोन ही लगे हुए हैं, आपको कहीं पर ब्रिक या ऐसी चीज़ें बहुत कम मंदिर जो अभी बहुत बाद में बने हैं उसमें भले आपको देखने को मिल सकता है, लेकिन जिस समय की हम बात कर रहे हैं उसमें तो बड़े-बड़े पत्थर ही हुआ करते थे, जैसे मेगालिथ हुआ करते थे, बहुत बड़े-बड़े पत्थर होते थे। फिर उन पत्थर को काट के, उनको शेप दे के, कार्व करके, तिकोना बना के, कुछ भी ऐसा जो भी उनको बनाना है, जिस भी शेप में देना है, वो सारा ऐसा प्लेन पत्थर होते थे, ऐसे बड़े-बड़े मेगालिथ होते थे, ऐसे प्लेन प्लेन पत्थर हुआ करते थे, ऐसे बड़े-बड़े। फिर उसमें से कार्विंग करके इस तरीके की चीज़ें वो बनाते थे। तो उसके लिए सबसे पहले गुड क्वालिटी ऑफ स्टोन भी देखना पड़ता था कि किस तरीके का स्टोन चाहिए। फिर उसको क्वाइट करना, जैसे मैं बता रही हूँ, शेप वगैरह देना और ये सारी चीज़ें करना, मतलब देखना, उसकी सफाई करना, थोड़ा सा आ, कुछ भी ख़राब ख़राब सी उसके ऊपर है तो उस सारी चीज़ों को हटाना, है ना। ट्रांसपोर्ट टू प्लेस, मतलब जैसे गुड क्वालिटी ऑफ स्टोन हमको कहीं से मिल गया तो फिर खुदाई वगैरह करके उसको थोड़ा ठीक ठाक करना भी तो पड़ता है, तो वो करना। फिर उसके बाद में जहाँ पर मंदिर बनना है, स्तूपा बनना है, वहाँ पे ट्रांसपोर्ट करवाना, फिर उस स्टोन को शेप में लाना, जिस भी शेप में चाहिए, है ना। तो ये सारा कौन करता था? क्राफ्टमैन करते थे। अब शेप कैसे, पिल्लर चाहिए भैया, है ना, पिलर चाहिए। जैसे अगर मंदिर बनाना है या स्तूपा बनाना है तो ऐसा थोड़ी कि कहीं से भी खड़े कर देंगे, ऐसे गोल बना देते हैं ऐसे करके, तो ऐसा नहीं बनता है ना। उसके लिए सपोर्ट चाहिए भैया, पिलर चाहिए, यहाँ से नहीं गिरना चाहिए, यहाँ से नहीं गिरना चाहिए, हर जगह से, तो पूरे सपोर्ट। तो पिलर जो है वो भी इन स्टोन से ही बनाए जाते थे। अब तो जैसे बीम वीम ऐसे भर के सीमेंट वगैरह से सारा कुछ एकदम आर्किटेक्चर बढ़िया सा हो गया है, लेकिन अगर आज के कंपेरिजन में देखें तो ये वाला आर्किटेक्चर बहुत बढ़िया था, क्योंकि बढ़िया कैसे था, मतलब अच्छी क्वालिटी का था ना, क्योंकि पहले कुछ भी ना कोई सामान होता था जिससे आप काट सकते हो, वो भी स्टोन से ही स्टोन को काट काट के सारा चीज़ें बनाते थे, ना कोई मशीन होती थी, ना इलेक्ट्रिसिटी ऐसी होती थी, पर कितनी शानदार चीज़ें वो बनाते थे। तो pillar, panel for wall, floor, ceiling, सब कुछ इसी से बनाया जाता था। फिर वो बना लिया, उसके बाद में क्या करो, उसको सही पोजिशन पे रखो, पूरा सब कुछ प्लानिंग देखनी पड़ती थी, है ना। तो इस तरीके से स्तूपा बिल्डिंग्स और ये आ, जो टेम्पल्स है ये बनाए जाते थे। कौन एक्सपेंस उठाता था? राजा या रानी एक्सपेंस उठाते थे। King queen paid money to the craftsman from treasury. जो इनका ट्रेजरी होता था ना, मतलब ट्रेजरी मतलब जहाँ पे वो जो पैसा वैसा जो भी सारा कुछ इनका रहता था, खाता वाता, मतलब खाता बैंक अकाउंट तो नहीं, पर खाता जैसे कि ट्रेजरी है, हमारे पास में इतना पैसा है, हमारे पास में इतना बजट है, तो चलो हम ये वाले राज्य पे जीत गए तो चलो हमारे पास में इतना एक्स्ट्रा आ गया तो चलो मंदिर बनवाते हैं लोगों के लिए, है ना। तो ये लोग बनवाते थे और क्या करते थे कि इनकी ट्रेजरी में से ही, इन्हीं के इसमें से, इन्हीं के हिस्से में से जो क्राफ्टमैन इतनी मेहनत करते थे और पूरा रात दिन लगा के बड़े-बड़े मंदिर जिन्होंने बनाते थे और इतनी स्प्लेंडेड मंदिर जो है वो बनाए हैं या स्तूपा बनाए हैं या अलग कुछ भी रिलीजियस जो भी जगह है उसको यदि बनाया है तो उनको पे किया जाता था। कौन पे करता था? ये भी राजा और रानी ही पे करते थे। डिवोटीज ब्रॉट गिफ्ट। अब जैसे मंदिर तो बन जाता है, है ना, उसमें खर्चा बहुत लगता है, लेकिन फिर आता भी बहुत है, है ना, क्योंकि लोग होते हैं, लोगों में श्रद्धा होती है, तो लोग क्या सोचते हैं कि सारा कुछ जो भी है भगवान का ही दिया गया है, तो तेरा तुझको अर्पण, तो सारा कुछ जो भी है उनके पास में रहता था, गिफ्ट है या फिर कभी इच्छा हो रही है तो चलो माता जी की मूर्ति है तो कपड़े लेके चलते हैं, नया दिन है आज, नया फेस्टिवल है, तो भगवान भी क्या करें, कपड़े पहने, नए कपड़े हम हमारी तरफ से उनको गिफ्ट करते हैं। दान दक्षिणा करना, या कहीं पर शिवलिंग है या कुछ भी है तो उनके ऊपर वो रहता है ना, आ, सिर के ऊपर जैसे किसी को मुकुट बनवाना या फिर ऐसा कुछ भी, अब कुछ सोने चांदी का या बहुत सारी चीज़ें आसपास में लगवाना, सोने की थालियाँ हो गई, चांदी की थालियाँ हो गई, बर्तन हो गए, या सोने चांदी के भगवान ही बनवा दिए बहुत सारों ने, तो, तो ऐसे डिवोटीज जो है इस तरीके के गिफ्ट लाया करते थे। अगर एक और गिफ्ट की यदि हम बात करें तो आ, सांची स्तूपा है, उसके गेटवेज हैं, तो उसमें से एक गेटवे जो है वो आइवरी, आइवरी वर्कर के एसोसिएशन ने गिफ्ट किया है। आइवरी जो है वो एक तरीके का सामान होता है जिससे बहुत सारी चीज़ें बनाई जाती है। तो आइवरी वर्कर का जो एसोसिएशन था उन्होंने इस तरीके का गेटवे जो है वो स्तूपा पे गिफ्ट किया था, क्योंकि शुरुआत में स्तूपा में सिर्फ डोम ही बना था, हमने बोला था ना कि फिर बाद में वो फिर रेलिंग्स और गेटवेज और ये सब अलग से लगाए गए थे, तो ये इन्होंने गिफ्ट किया था। मर्चेंट यूजुअली गिफ्ट वगैरह कौन करते थे, जैसे मर्चेंट्स हो गए, फार्मर हो गए, गार्लैंड मेकर्स हो गए, परफ्यूम बनाने वाले हो गए, स्मिथ हो गए, है ना, तो वो ही यूजुअली गिफ्ट करते थे। और जब गिफ्ट करते हैं तो क्या हमको कैसे पता चलता है कि गिफ्ट किया हुआ है? अब पुराने समय का हमको कैसे मालूम ना कि आइवरी एसोसिएशन ने दिया था। तो आप नहीं देखते मंदिर मंदिर में हम जाते तो लिखा जाता है कि स्व स्वर्गीय श्री मान उनकी स्मृति में, है ना, जो भी परिवार है उनकी तरफ से सप्रेम भेंट, ऐसे करके लिखते हैं कि नहीं, तो उससे पता चल जाता है कि वो गिफ्ट जो है इनकी तरफ से आया है या फिर ये जो पर्टिकुलर चीज़ है इनकी तरफ से गिफ्ट है। लोग अगर ऐसे तो बहुत सारे ऐसे होते हैं कि सिर्फ पत्थर भी गिफ्ट करें तो उसके ऊपर खुदवा देंगे, लिखवा देंगे कि इनकी तरफ से भेंट। हाँ तो ठीक है, पर उससे पता भी चल जाता है हमको कि चलो ये भेंट में आया है, या फिर अब जब अब इतने समय बाद देखते हैं तो चीज़ें ईजी हो जाती है ना समझने को। तो ये कौन गिफ्ट करते थे? मर्चेंट, फार्मर। अब जिनके पास में थोड़ा बहुत पैसा आता था एक्स्ट्रा, जैसे कि फार्मर्स है, तो इस बार फसल बहुत एकदम बढ़िया हुई, अरे मज़ा आ गया, तो क्या करें, भगवान ने हमको दिया है, सब क्या है भगवान का ही है, तो चलिए उनको ही कुछ अर्पण करते हैं, तो कुछ उनके लिए गिफ्ट लेके जाना। तो यूजुअली मर्चेंट ट्रेड में बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो गया, तो फिर भगवान के पास में उनके द्वार पर चले, क्योंकि हमेशा तो मांगते रहते हैं हम, जब काम हो जाता है तो फिर भगवान को ऑफर भी तो करना चाहिए ना, ये तो जाहिर जाहिर सी बात है।
तो बहुत सारी चीज़ें इस तरीके से दिया करते थे। और names were inscribed on pillars, railings and walls, तो उससे हमको पता चला कि किसने क्या क्या दिया है ना, तो चीज़ें हमारे लिए पढ़ने के लिए बहुत ज़्यादा आसान हो गई। पिलर्स, ये सारी चीज़ों के बारे में पता चल गया। अब, अब किसकी बात करते हैं, जैसे अभी तो हमने स्ट्रक्चर्स की बात कर ली, अलग-अलग तरीके के स्ट्रक्चर्स की बात कर ली। अब हम बात करते हैं पेंटिंग्स की, इनके अंदर बने हुए स्कल्पचर्स की। तो पेंटिंग की जब बात होती है तो टॉप में नाम आता है पुराने वाले सारे सबके जो भी है, उसमें अजंता, अजंता एलोरा केव्स आपने देखे हैं, है ना। तो उनको भी क्या किया गया है, ऐसे बड़े-बड़े, अ, पहाड़ों में या फिर ऐसे करके हम देखें तो उसमें से खुदाई करके और केव्स जो है वो बनाए हैं। अब उन केव्स के अंदर इस तरीके से आप देख रहे हो ऐसे स्कल्पचर जो है वो डिज़ाइन किए हैं और पेंटिंग्स भी बनाई है। तो ये स्कल्पचर मैंने आपको बताया अभी थोड़ी देर पहले कि वो स्कल्पचर कैसे कितना अंधेरा, आप यहाँ पे देख रहे हो फोटोग्राफी में ही आपको अंधेरा दिख रहा है, है ना। तो ये कैसे बनाए होंगे टॉर्च लाइट में, या फिर वो जो मशाले जैसी होती है उस समय पे तो टॉर्च लाइट क्या ही होगी, मशाले जैसी जो होती है, तो मशाले और इनकी मदद से जो है वो, मतलब इंग्लिश में बोलो तो मशाल को टॉर्च लाइट ही बोलेंगे, तो उसकी मदद से इनको बहुत ज़्यादा कार्व कर करके आप देख सकते हो बनाया है, इस तरीके की पेंटिंग बनाई है। अब यहाँ पे आप कलर देख रहे हो, एकदम आपको क्लियर दिख रहा है कि ये आँख है, नाक है, और कलर भी कुछ येलो येलो कलर के ऐसे फ्लावर यहाँ पे बनाया है, मोतियों की माला है, पीछे पीछे कुछ बनाया है। तो इतने क्लियर अभी तक कैसे, इतने सालों पुराने बने हुए और अभी तक इतने क्लियर, और वो भी पत्थरों के ऊपर पेंटिंग बनाई है, तो वो कैसे, वो प्लांट और मिनरल के कलर ही ऐसे होते हैं, बिल्कुल एकदम बढ़िया पक्के वाले। तो सारी चीज़ें एकदम अभी तक चल रही हैं। Caves hollowed out of hill, hill में से केव्स जो है वो बनाई गई हैं। Monasteries of Buddhist monks, usually cave में से ये हिल में से केव बनाने वाली ये प्रथा पहले नहीं देखने को मिली थी। वो जो मैंने आपको बुद्धिज्म वाली कहानी सुनाई ना, उसके बाद से ही मोनेस्ट्रीज ऐसी इस तरीके की बनाई थी ताकि अंदर जो है वो शेल्टर मॉन्क्स को मिल सके। Colours associated with paintings, colours made of plant and mineral, इसलिए अभी तक इतने स्ट्रॉन्ग है और एकदम बढ़िया से चल रहे हैं। पेंटिंग्स की बात कर ली, अब एपिक्स की बात करते हैं, कहानियों की बात करते हैं, literature की बात करते हैं। क्या आता है भैया इसमें? एपिक्स क्या होते हैं? महाकाव्य, बड़े बड़े काव्य, जैसे बहुत पुरानी कथाएं, और फिर काव्य मतलब ऐसा नहीं कि थोड़ा बहुत बोल के खत्म कर दिया, छोटी सी कहानी और खत्म हो गई। महाकाव्य मतलब बहुत लंबी लंबी कहानियां ये यूजुअली होती है, जैसे कि महाभारत, रामायण, ऐसे नॉर्मल आप एग्जाम्पल के लिए ले सकते हो। तो एपिक क्या होते हैं? Grand long composition about heroic men and women, जो हीरोइक, जिनको आप एज अ, मतलब हीरो की तरह आप देख सकते हो कि अरे वाह क्या काम किया, इस तरीके से आप देख सकते हो। इन, इनके आजू बाजू पूरी कहानियां जो है वो घूमती है। तो these are known as epics. Epics में यूजुअली गॉड गॉडेस की कहानियाँ, भी आती है, भगवान को लेकर भी कहानियाँ आती हैं और कुछ नॉर्मल लोगों की भी कहानियाँ एपिक्स में आती है। जैसे कि अगर फेमस एक तमिल एपिक की बात करें तो शिलापदिकारम, ये अगर आप देखोगे तो आ, इसके अंदर आप देखोगे तो इसकी ये कहानी किसकी है, ये कहानी है, ये देख लो पहले कि कंपोज किसने किया है। It was a poet Ilango, इन्होंने कंपोज किया था, करीब 1800 साल पुरानी है। कोवलन माधवी कनंगी, आ, इनके बीच कणगी जो है वो इनके बीच की कहानी है। क्या था कि ये जो है एक मर्चेंट थे, है ना, ये मर्चेंट थे, इनकी पत्नी थी कनग्गी, और कनग्गी और ये जो माधवी थी ये कौन थी, ये मर्चेंट थे ना, और ये कोर्टिसन थी, है ना, मतलब कोर्ट किसी के राज दरबार में होंगी। तो कोवलन को ये पसंद आ गई, है ना, इनकी इनकी इनको मतलब इनकी लव स्टोरी के बारे में थोड़ा बहुत कुछ ऐसा बताया हुआ है। इनको ये पसंद आ गई, हालांकि इनकी पत्नी ऑलरेडी थी कनगी, तो इसके बारे में उन्होंने बहुत अच्छी लंबी चौड़ी कहानी बनाई हुई है। तमिल एपिक है ये, काफ़ी अच्छी कहानी है इनको लेकर। तो कनगी इनकी ऑलरेडी वाइफ जो है वो थी, लेकिन इनको फिर ये माधवी पसंद आ गई, तो इनके आसपास की पूरी कहानी बताई है। हालांकि ये पुहार में रहा करते थे, फिर उसके बाद में इनकी इनके बारे में जब पता चला तो फिर कनगी और कोवलन पुहार छोड़कर दूसरी जगह पर शिफ्ट हो गए। जब ये दूसरी जगह पर शिफ्ट हुए तो पल्लव किंग के राज दरबार में एक ज्वेलर थे, तो वो ज्वेलर ने इनको कोवलन को अक्यूज किया, किसको लेकर, चोरी को लेकर, कि इन्होंने कोवलन ने क्या किया है, चोरी की है। तो राज दरबार में चोरी की है, तो फिर जो पल्लव जो राजा थे उस समय के, जो भी राजा थे पल्लव डायनेस्टी के, आ, वहाँ के जो राजा थे उन्होंने कोवलन को मृत्युदंड दे दिया। और फिर कन्नगी जो है वो बहुत ज़्यादा व्यथा में रहती है, भले इन्होंने इनके साथ में बेईमानी की, लेकिन फिर भी इनके मन में बहुत ज़्यादा आदर सम्मान प्यार रहता है अपने हस्बैंड को लेकर। तो ये बहुत ज़्यादा ग्रीफ करती हैं, बहुत ज़्यादा रोती बिलखती हैं कि आपने ऐसा क्यों किया, उनको मृत्युदंड क्यों दिया। तो ऐसे पूरी इस इनके इर्द गिर्द जो है ये पूरी कहानी चलती है। तो ये शिलापतिक्रम इसको लेकर है, आप देख सकते हैं। साथ में एक और तमिल एपिक है मणि मेकलई। ये क्या है, जो कोवलन थे ना और उनको जो पसंद आई थी मदुरई, उनकी माधवी, माधवी जो है उनको पसंद आई थी, माधवी का नाम था ना, हाँ माधवी, तो माधवी उनको पसंद आई थी, तो उनकी बेटी जो थी, इनकी बेटी हुई थी, तो इनकी कहानी जो है वो मणि मेकलई में है और कंपोज्ड बाय सत्यनार, इनके द्वारा कंपोज की गई है। ये करीब चौदह सौ साल पुरानी है, वो अठारह सौ साल पुरानी है, चौदह सौ साल पुरानी बेटी तो बाद में हुई होगी ना, तो फिर वो बेटी है उनके बारे में है, daughter of Kovalan and Madhavi. तो इनके इर्द गिर्द जो है वो पूरी कहानी इसमें कंटिन्यू है। तो ये आपने कौन से देखे, तमिल एपिक देखे। उसके साथ में यदि आप हमारे मतलब जो इंडिया से या फिर हिंदू वाले एपिक की यदि आप बात करो तो कौन है, कालिदास ने बहुत सारे एपिक्स लिखे हुए हैं, जिसमें से एक मेघदूत की बात की जाती है जो कि संस्कृत में लिखा है।
मेघदूत क्या है? मेघ मतलब बादल, दूत मतलब जो मैसेंजर होता है ना, जो एक जगह से दूसरी जगह तक मैसेज पहुंचाता है, वो दूत होता है, है ना। जैसे राजदूत, राजदूत क्या होता है? जो राजा का दूत है, एक जगह से दूसरी जगह पे क्या करेगा, मैसेज पहुंचाएगा। तो ऐसे ही मेघदूत क्या होता है? बादल, जो कि एक मैसेंजर है। तो अब ये किसका मैसेंजर है? ये दो लवर्स का मैसेंजर है कि एक जगह से दूसरी जगह बात पहुंचानी है, तो उस तरीके से ऐसा पूरा काव्य जैसा बनाया गया है कि वो मैसेज पहुँचा रहे हैं, ऐसे बढ़िया सी ऐसी कहानी सी है। तो मानसून क्लाउड है, act as a messenger between the lover, तो आप इसके बारे में भी देख सकते हो। मेघदूत तो ऐसे बहुत ज़्यादा ही ऐसे आपको हर जगह पर सुनने को मिलेगा, ठीक है। अब हिंदू रिलीजन में क्या आता है ना, यहाँ पर पुराना, पुराण भी आ जाते हैं, पुराण। तो पुराण वर्ड कहाँ से लिखा है, कहाँ से मिला है पुराण? पुराण वर्ड जो है वो मिला है पुराना, पुराना मतलब ओल्ड ऐसा। तो जो पुरानी कहानी है उन्हीं को आ, क्या बोल दिया, पुराण बोल दिया। और पुराण जो है वो हिंदू आ, धर्म के एपिक्स हैं, उसके अंदर आप महाभारत देख सकते हो, रामायण देख सकते हो, बड़ी बड़ी दूसरी कहानियाँ देख सकते हो, उसके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई गई है। Hindu religious stories written down during the same time includes Purana. और इसके अंदर जैसे पुराण में सिर्फ ऐसा नहीं कि कहानियाँ हो, कई सारी ऐसी भी चीज़ें हैं पुराण जो जैसे शिव पुराण हो गया तो उसमें शिव जी को लेकर कहानियाँ भी है, लेकिन शिव जी की पूजा अर्चना कैसे करनी है, क्या क्या उनको पसंद है, धतूरे का महत्व, अलग अलग उपाय है ना, कि लाइफ को लेके आपको ये परेशानी आ रही है तो ये कर लो, ये परेशानी आ रही है तो ये कर लो, तो ऐसे कई सारे उपाय उस समय के उसके अंदर लिखे हैं। जैसे विष्णु पुराण है तो विष्णु जी को लेकर बहुत सारी कहानियाँ हैं, उनके जितने भी अवतार हैं उनके बारे में बताया गया है। फिर उन अवतारों में आ, कौन उनके जो डिवोटीज़ थे, जैसे कि बड़े बड़े जिन्होंने काफ़ी विष्णु भगवान की दिल से तपस्या की, दिल से पूजा की है ना, उनकी कहानियाँ उसके अंदर है। तो ऐसे पुराण आप देख सकते हो, मीनिंग पुराना यानी कि old stories about god goddesses, simple Sanskrit में लिखे गए और इनको हर कोई पढ़ सकता है। जैसे कि वेदा, वेद जब हमने देखे थे ना, तो वेद सबको अलाउ नहीं थे, शूद्र और वुमेन को पढ़ना अलाउ नहीं था उस समय पे। अब सब पढ़ सकते हैं, वो तो वो फिर मैंने आपको सोच बताई है उनकी, ऑलरेडी हम पुराने लेक्चर्स में डिस्कस कर चुके हैं। तो वुमेन और शूद्र को नहीं पढ़ने देते थे, लेकिन पुराण जो है ये सबको पढ़ना अलाउड था, सिंपल लैंग्वेज में थे, हर कोई पढ़ सकता था। यूजुअली जो पंडित थे वो रिसाइट करते थे कहीं पर भी आ, सभा वगैरह में, ताकि लोगों तक मैसेज जाए, अच्छी अच्छी बातें लोगों को पता हो। महाभारत और रामायण जो है वो मेन इसके अंदर हमको देखने को मिलती है। महाभारत किसकी कहानी है? महाभारत जो है वो कौरव और पांडव के बीच की लड़ाई की कहानी है। कुरु जो है वो कुरु वंश हस्तिनापुर में राज कर रहा था और फिर उनके भाई थे पांडव, उनके बच्चे थे जो वन वगैरह में रहते थे, उनको पता नहीं था कि उनका पूरा साम्राज्य ऑलरेडी या उनके भाई जो है वो कुरु वंश का है और फिर हस्तिनापुर में वो ऑलरेडी हैं। तो उनको जब पता चला तो फिर वो गए कि चलो ठीक है हम लोग भी चलते हैं, वहाँ पर हमारे पिताजी का पूरा परिवार होगा। जब वो वहाँ पर गए तो पांडव के पुत्र कौन कौन थे? पांच पुत्र थे, है ना, अर्जुन, युधिष्ठिर, भीम और नकुल सहदेव, ये उनके पुत्र थे। तो ये लोग वहाँ पर गए। अब वो जो पांडव एक राजा थे और इधर दुर्योधन के पिताजी जो थे वो वो दोनों भाई भाई थे, ठीक है। तो दुर्योधन के पिताजी और इधर पांडव, ये दोनों भाई भाई थे। और दुर्योधन के जो पिताजी पिताजी थे धृतराष्ट्र, वो जन्म से अंधे थे, मतलब वो देख नहीं पाते थे, है ना। तो उनको राजा नहीं बनाया था, लेकिन फिर पांडव के जाने के बाद में उन, उन्होंने हस्तिनापुर को कर लिया था, फिर वही राज कर रहे थे। फिर उनका जो बेटा था यो दुर्योधन, उसको ऐसा था कि मैं ही राजगद्दी पे बैठूंगा, क्योंकि पांडव जो बड़े थे उनके पुत्र तो जंगलों में थे। लेकिन जब वो यहाँ पर आए, पांचों पांडव यहाँ पर आए देखने के लिए कि हमारा परिवार होगा, हमें अपनाएगा, हम लोग भी सबके साथ में रहेंगे। उनकी माता कुंती थी, पांडवों की माता कुंती। तो फिर वो वहाँ पे जब पहुँचे तो फिर उन्होंने देखा कि यार ये लोग तो बढ़िया से रह रहे हैं, लेकिन जो दुर्योधन है और उनके सौ पुत्र थे, है ना, जो धृतराष्ट्र थे और उनके सौ पुत्र थे, तो उनमें ऐसा था कि हम लोग जो है वही राजगद्दी के ऊपर बैठेंगे ऐसा। लेकिन ये जो पांडव के जो बच्चे वहाँ पे पहुँचे तो देखा गया कि ये तो और भी ज़्यादा बहुत ज़्यादा टैलेंटेड है और सब लोग बहुत ज़्यादा चाहने लगे उनको, युधिष्ठिर को, अर्जुन को, है ना। इवन सत्य का पालन बहुत ज़्यादा करते थे युधिष्ठिर, बहुत अच्छे योद्धा थे, धनुर्धर थे अर्जुन, नकुल सहदेव, भीम बहुत माने जाने लगे, काफ़ी लोग उनको पसंद करने लगे। फिर लोग कहने लगे कि इन्हीं को हस्तिनापुर का राजा बनाना चाहिए, है ना। तो फिर युधिष्ठिर के अंदर, सॉरी दुर्योधन के अंदर ये मन में इनसिक्योरिटी आने लगी कि अरे ये कैसे बन सकते हैं, और वैसे ही मेरे पिताजी को तो अंधे होने की वजह से वैसे ही राज्य नहीं मिला था, जबकि वो बड़े थे, लेकिन क्योंकि वो आंखों से नहीं देख सकते थे इसलिए उनको ये राज्य नहीं मिला था, तो राज तो मैं ही करूँगा। और फिर इसी के साथ में उनके पिताजी ने भी उनको सपोर्ट किया, है ना, कि हाँ मतलब मैं बड़ा था लेकिन मैं सिर्फ देख नहीं सकता था, इसकी वजह से मुझे राजगद्दी नहीं मिली, लेकिन मेरे बेटे को मिलनी चाहिए। तो वो बेटे के मोह में उन्होंने बहुत सारी चीज़ें की। फिर कुरुक्षेत्र में जो है वो महाभारत हुई हस्तिनापुर की राजगद्दी को लेकर, और फिर पूरी महाभारत आपके सामने है। तो महाभारत में अर्जुन को के सारथी बने थे भगवान श्री कृष्ण, उन्होंने उनको गाइड किया था, क्योंकि यहाँ पर सत्य और असत्य के बीच की लड़ाई थी। और भगवान ने तो हमेशा कहा है कि जब जब सत्य की जो है वो हानि होगी, अहिंसा जब हिंसा जब तक फैलेगी, जब जब फैलेगी उस उस समय पे मैं आऊँगा। तो भगवान कृष्ण आते हैं, फिर वो अर्जुन के सारथी बनते हैं और वो पूरे युद्ध में उनको बहुत सारी चीज़ों को लेकर गाइड करते हैं। इवन यहाँ पर भगवान कृष्ण का एक छोटा सा पार्ट बताया है, ऐसा बताया कि भगवान कृष्ण जो है थे वो कहीं ना कहीं कुंती जो है वो उनकी बुआ थी भगवान कृष्ण की। तो कुंती जो है वो उनकी बुआ थी और कुंती के ही पुत्र ये पांचों पांडव थे। और जो दुर्योधन था वो भी अब है तो भाई भाई ना, तो कहीं ना कहीं रिलेटिव में ही थे। तो भगवान श्री कृष्ण ऐसा ऑफर देते हैं कि मैं दोनों से पूछता हूँ, अर्जुन और दुर्योधन से, कि मैं किसकी साइड में रहूँ, क्योंकि भगवान तो भगवान थे, है ना, कि ऐसा नहीं कि मैं बायस रहूँ कि ये मेरा भाई है, बुआ का बेटा है तो इसकी साइड में मैं हो गया। तो वो पूछते हैं सामने से कि मैं पूछता हूँ कि मैं अर्जुन की तरफ रहूँ या फिर मैं दुर्यो, ये युधिष्ठिर की तरफ, दुर्योधन की तरफ रहूँ। तो दुर्योधन को ऐसा ऑफर देते कृष्ण भगवान कि दुर्योधन तुम्हारे पास में दो चॉइस है, या तो मैं तुम्हारी तरफ रह, रह सकता हूँ, या फिर जो मेरी सबसे कृष्ण भगवान की कितनी बड़ी सेना थी, है ना, तो इतनी बड़ी जो मेरी सेना है या तो तुम वो रख सकते हो, तुम्हारे पास में दो चॉइस है, तुमको क्या चाहिए। तो दुर्योधन जो है वो था तो गलत, है ना, उसके अंदर ईर्ष्या भावना ये सारी चीज़ें उसके अंदर थी, तो वो कृष्ण भगवान को ना चुनते हुए कृष्ण भगवान की सेना को चुनता है। अब भगवान कृष्ण नायक ही नहीं होंगे सेना के तो जीतेगा कैसे? कृष्ण भगवान अपने आप अर्जुन की साइड हो जाते हैं और अर्जुन ने तो वैसे ही कृष्ण भगवान को मांगा था कि आप रहेंगे तो हमको किसी चीज़ की दिक्कत ही नहीं, वो तो सत्य धर्म और हिंसा अहिंसा की बात किया ही करते थे। फिर उसके बाद में कुरुक्षेत्र का जो है वो युद्ध होता है, पांडव आखिरी में जीत जाते हैं और फिर हस्तिनापुर का सिंहासन उनको मिल जाता है। और भी फिर उसके बीच में बहुत सारी कहानियाँ हैं कि वो जुए में हार जाते हैं और फिर इंद्रप्रस्थ भी उनको मिलता है। बढ़िया सी कहानी है महाभारत की, देखने लायक है, समझने लायक है। इवन आज के ज़माने में जब दो भाइयों की नहीं बनती काफ़ी हद तक कि कोई ज़मीन के लिए लड़ रहा है, किसी को इस चीज़ की ईर्ष्या है, किसी को उस चीज़ की ईर्ष्या है, तो उसके लिए ये कहानियाँ देखना, इनको समझना, रिलेट कर पाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बहुत चीज़ें सीखने को मिलती है। महाभारत में ही भगवान श्री कृष्ण ने आखिरी में जब कुरुक्षेत्र का जो कुरुक्षेत्र में जो महाभारत का युद्ध हुआ था उसमें उन्होंने गीता का सार जो है वो अर्जुन को दिया था। आ, उनका सबसे बड़ा रूप जो है वो अर्जुन को देखने को मिला था। फिर आखिरी में जब वो गीता का सार देते हैं, जब अर्जुन थक जाता है, अर्जुन सोचता है कि नहीं मैं अपने ही भाइयों से कैसे लड़ूँ, हर जगह जहाँ देख रहा हूँ मुझे मेरे अपने ही सगे संबंधी देखने को मिल रहे हैं, तो मैं उन्हीं से कैसे लड़ सकता हूँ, कैसे ये युद्ध कर सकता हूँ, मुझे नहीं करना। वो थक कर हार कर बैठ जाते हैं, वो छोड़ देते हैं युद्ध शुरू होने से पहले ही। फिर कृष्ण भगवान उनको कहते हैं कि अर्जुन तुम तो भले अभी से हार जाओगे, तुम तो भले छोड़ दोगे, लेकिन ये जो गलत है इनको तो मेरे को कभी ना कभी आगे ना पीछे ठिकाने लगाने ही है। फिर वो पूरा रूप देखते हैं जब उनका, तो उसमें उनको बड़ा विस्मय होता है कि हम यहाँ पर कुछ भी नहीं है, सब जो है वो भगवान के ही चलाए हुए, मतलब सब कुछ चंगुल में हम लोग घूम रहे हैं। तो बहुत सारी चीज़ें उससे भी सीखने को मिलती है, तो आप गीता का सार भी उसके अंदर देख सकते हो। फिर बात आती है रामायण की, तो रामायण में क्या है, रामायण में भी यही चीज़ है, कहीं ना कहीं ईर्ष्या भाव को लेकर चीज़ें भर दी जाती है। चार बेटे रहते हैं, है ना, राम जी, लक्ष्मण, भरत, शत्रुघ्न, है ना, और तीन माताएं उनकी होती है, कौशल्या और साथ साथ में मेन जो है वो कैकेयी के बारे में बताया जाता है कि राजा दशरथ जो होते हैं उनके चार पुत्र, उनको पुत्र नहीं हो रहे होते हैं, लेकिन फिर बाद में बड़ी मिन्नतों से उनको चार पुत्र होते हैं। तो भरत जो होते हैं वो कैकेयी के पुत्र रहते हैं और इधर राम जी जो है वो कौशल्या के पुत्र रहते हैं और लक्ष्मण और शत्रुघ्न भी जो तीसरी वाली माता होती है उनके पुत्र रहते हैं। तो वो तो बढ़िया रहते हैं, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होती। लेकिन राम जी को जब राज सिंहासन देने की बात होती है तो मंथरा होती है कैकेयी की एक दासी, तो मंथरा कैकेयी को भिड़ा देती है कि नहीं नहीं बेटा, तो तेरे पुत्र जो है वो वही राज सिंहासन पे बैठना चाहिए, याद कर तूने एक बार राजा दशरथ की मदद की थी युद्ध में, तो उन्होंने तेरे को बोला था कि मैं तुमको क्या देता हूँ, दो वरदान देता हूँ कि ये दो वरदान तुम्हारे ऊपर है, तुमको जब भी लगे तुम मांग लेना। तो वो क्या वो मंथरा भिड़ा देती है कि कैकेयी मांग लो अभी कि दशरथ ये भरत को ही सारा राज सिंहासन मिलना चाहिए। तो फिर कैकेयी भी उनकी बातों में आ जाती है और फिर मांग लेती है कि भरत को राज सिंहासन मिले और राम जो है उसको चौदह वर्ष का वनवास दे दिया जाए। अब वचन के तो पक्ष पक्के होते हैं। आपने जो अभी तक ये पूरी लाइन सुनी है कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन ना जाइए, उसी समय की बात है। फिर भगवान राम भी खुशी खुशी वन की ओर चल देते हैं। फिर वो वहाँ से वापस आते हैं जब अयोध्या पे, फिर वहाँ पे रावण जो है वो माता सीता को ले जाता है, हरण कर लेता है। फिर रावण को हरा कर भगवान राम वापस से आते हैं। फिर पिछले चैप्टर में मैंने जो आपको केवट की कहानी सुनाई थी, तो वो भी यहाँ पर भगवान सबको मान सम्मान से रखते हैं, है ना। तो फिर वापस वो अयोध्या आते हैं, दिवाली मनाई जाती है और एकदम सारी चीज़ें बढ़िया होती है। तो ऐसे रामायण भी है, महाभारत भी है, बहुत सारी चीज़ें आप इनके अंदर से सीख सकते हो। आपकी आज की लाइफ से भी बहुत ज़्यादा आप इन सारी चीज़ों में रिलेट कर पाओगे। महाभारत और रामायण समझ में आ गई। ये तो हमारी भगवानों की कहानी हो गई, है ना। अब बाकी जो नॉर्मल ऑर्डिनरी लोगों की स्टोरी है ना, वो भी लिखी जाती थी। तो ऑर्डिनरी लोगों की जो स्टोरीज थी वो किसके अंदर इंक्लूड होती थी? जटाका, जो जातक कहानियाँ, जातक कहानियाँ कहते हैं ना, जातक कहानियाँ और पंचतंत्र कहानियाँ, तो उसमें इंक्लूडेड है। और इवन ये जो जातक कहानियाँ हैं ये स्तूपा के स्कल्पचर रेलिंग के आसपास भी लिखी गई ताकि आते जाते लोग पढ़ें, इनको समझे, है ना। और ये इनकी कहानी ऐसी किताबें भी हैं जिसके अंदर से आप पढ़ सकते हो। तो ये ऑर्डिनरी लोगों की कहानियाँ हैं। Ordinary people also told stories, composed poems, songs, sang, danced and performed plays. तो उन सबको इनके अंदर प्रिजर्व करके रखा है, किसमें? जातक कहानियां और पंचतंत्र में। The story of monkey king है, एक मंकी किंग की कहानी है जिसमें क्या होता है कि एक मंकी होता है जो राजा जैसा होता है मंकियों का, मतलब बंदरों के राजा जैसे होते हैं, उनके करीब आठ हज़ार बंदर जो है वो फॉलोवर होते हैं। तो वहाँ पे उनके यहाँ बहुत बढ़िया एक आम का पेड़ होता है, तो वो आम इतने रसीले होते हैं एकदम बढ़िया, वो कहीं और नहीं पाए जाते थे। वो खा रहे थे एक दिन, तो वो गिर गए और वो गिर के बह के नदी से कहाँ पे पहुँच गए, अपना क्या कहते हैं उसको, काशी, काशी के साइड जो है वो पहुँच गए, मतलब पानी में बहते बहते, है ना, वो काशी के साइड में पहुँच गए। तो वहाँ पे एक राजा स्नान कर रहे थे, राजा ने उसको चखा आम को, तो उनको स्वाद बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने अपनी सेना से बोला कि ये आम जो है वो चाहिए और ये हम लोग क्या करते हैं, ढूँढने के लिए निकलते हैं। तो जब वो पहुँचे तो वो हिमा-, हिमालय या हिमाचल साइड जो है वो उधर बिल्कुल पहुँच गए ढूंढते ढूंढते उसको। और फिर जहाँ पर उनको मिलता है रात में वो पेड़ और वो आम वाम सब कुछ, तो वहाँ पे उनको देखने को मिलता है कि उनको पता चलता है कि वहाँ पे तो बहुत सारे बंदर हैं जो बिल्कुल उनकी दावत लगी हुई है आम पे। तो राजा सोचता है कि आम तो ये सारे मुझे ही चाहिए, इन बंदरों को मार दो। और बंदर के जो नायक होता है, वो जो राजा होता है बंदरों का जो नायक होता है, उसको पता चलता है कि यार ये तो बंदरों को मारने आ रहे हैं। तो फिर वो एक रास्ता निकालता है कि चलो हम क्या करते हैं, पूरा ब्रिज बना देते हैं नदी के उस पार तक, तो सारे के सारे में मैं अपने फॉलोअर्स को यहाँ से निकाल दूंगा, क्योंकि नायक है ना, फिर फॉलोअर्स का ध्यान रखना तो बनता है। तो वो ये पूरा ब्रिज बनाते हैं मिलकर सारा सब दूर से कि सारे के सारे यहाँ से निकल जाए और राजा जो है वो हमको ना मारे।
लेकिन इतने सारे काम में वो मंकी थक जाता है, एग्जॉस्ट हो जाता है और फिर गिर जाता है। वो जो मंकी किंग होते हैं वो गिर जाता है और फिर उनकी मृत्यु हो जाती है। और राजा को अब बड़ा दुख होता है, पहले दुख नहीं, जो वो मतलब ज़बरदस्ती मार रहा था पहले तो, अब जब वो मेहनत करते करते थक गया तो राजा को बड़ा दुख हुआ कि यार मंकी मेरी वजह से जो है इनकी मृत्यु हो गई और ऐसा वैसा करके वो काफ़ी चीज़ें ग्रीफ करते हैं, कोशिश करते हैं कि वो ज़िंदा हो लेकिन नहीं हो पाता। तो ऐसी कहानियाँ मंकी किंग की दे रखी हैं, मतलब ऐसी कहानियाँ हैं जिनसे आप चीज़ों को सीख सकते हो, है ना, कि पहले तो आप खुद ज़बरदस्ती मार रहे थे, अब मंकी बेचारा ऐसे हो गए तो फिर आपको दुख हो रहा है तो मारने क्यों पहले तो, अगर ऐसा नहीं करते तो वो मंकी इतना सारा मेहनत भी नहीं करनी पड़ती ना। तो बहुत सारी सीखने वाली कहानियाँ आपको इसके अंदर दिखेगी। तो स्टोरी ऑफ मंकी किंग के आप इसमें देख सकते हो। science की यदि हम बात करें तो aryabhatta का नाम सबसे पहले आता है। aryabhatta जो थे वो हमारे फेमस मैथमेटिशियन और एस्ट्रोनॉमर थे। आजकल एस्ट्रोनॉमर आपको अभी देखने को मिल रहा है, इतने सालों पहले, इतने ज़मानों पहले हमारे यहाँ पर aryabhatta जी थे, उन्होंने एक किताब लिखी आर्यभट्टम, किसमें, संस्कृत में, संस्कृत में किताब लिखी जिसके अंदर उन्होंने उस समय पे ये रीज़न बता दिया था कि दिन रात किस तरीके से होती है। दिन रात का, दिन और रात होने का कारण ये है कि जो अर्थ है वो एक एक्सिस के ऊपर रोटेट कर रहा है। क्या कर रहा है, एक्सिस के ऊपर रोटेट कर रहा है अर्थ, उस वजह से दिन और रात हो रही है। एक्लिप्स जो होते हैं, ग्रहण होते हैं, उनके पीछे का कंसेप्ट भी aryabhatta बता चुके थे। साथ ही एक सर्कल का सरकमफेरेंस होता है ना, हम जो कहते हैं सर्कल है, इसका सरकमफेरेंस क्या होता है, टू पाई आर, है ना, मतलब हम इसको कैलकुलेट कर सकते हैं ना टू पाई आर से। तो ये ऑलमोस्ट ये उस टाइम पे ही कैलकुलेशन बता चुके थे। जो ये फॉर्मूला, इनका जो कैलकुलेशन था तरीका, वो ऑलमोस्ट इस, इस वाले फॉर्मूले से, अभी के फॉर्मूले से मैच करता है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें aryabhatta ने उस समय पर ही बता दी थी। समझे कि नहीं समझे? aryabhatta के साथ में महा, वारा मिहिरा और ब्रह्मगुप्त और भास्कराचार्य, इस तरीके के भी हमारे बहुत सारे फेमस साइंटिस्ट और एस्ट्रोनॉमर्स थे, मैथमेटिशियंस एंड एस्ट्रोनॉमर्स थे, और इन्होंने बहुत सारी डिस्कवरी उस समय पे कर चुके थे। इवन आज जो डिस्कवरी हमको ऐसा लगता है कि ये बाहर वाले देशों ने की है या कुछ की है, तो जैसे हम ये पूरा पूरा हम क्या देख रहे हैं, हमने सारे चैप्टर्स में पिलग्रिम्स भी देखे ना, जैसे फाजियान हो गया है ना, जैन जुंग हो गए, वो जो वहाँ से चाइना से आए थे, तो वो जब यहाँ आए थे ना तो हमारे यहाँ से अच्छी अच्छी चीज़ें बहुत सारी ले जाते थे। जो मैन्यूस्क्रिप्ट होती थी जिसपे कुछ कुछ लिखा है, कुछ डिस्कवरी की गई है, वो यहाँ से ले जाते थे और वहाँ जाके करते थे। और हमारे यहाँ तो हम तो बस इंटेलिजेंट थे, खाते पीते एकदम बढ़िया देसी सामान, तो हमारा दिमाग बहुत चलता था, हम ऑलरेडी बहुत सारी चीज़ें बता चुके थे। लेकिन फिर बाद में यहाँ से इतना एक्सप्लोर हुआ नहीं और बहुत सारी चीज़ें आगे तक पहुँची नहीं, इसलिए पता नहीं चला। लेकिन अब हमको बहुत सारी चीज़ें पता है। ज़ीरो का इन्वेंशन भी हमारे यहाँ पर ही हुआ था, aryabhatta ने ही किया था। इवन सिम्बॉल जो है वो मैथमेटिशियंस ने ही दिया था ज़ीरो का, और इसके आसपास की कैलकुलेशन भी बहुत ज़्यादा हमको देखने को मिली थी। सिस्टम ऑफ काउंटिंग जो है वो ऑलरेडी चल रही थी, फिर यही वाली चीज़ जो है वो अडेप्ट की थी कहाँ पे, अरब में, यूरोप में, और आज तक भी ये सारी चीज़ें हमको देखने को मिलती है। आयुर्वेद की यदि हम बात करें तो हमारे यहाँ पर एक बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट पर्सन थे, क्या नाम था उनका, चरक।
चरक जो है वो बहुत ज़्यादा उनको यदि हम देखें तो उनको बहुत नॉलेज था, बहुत ज़्यादा नॉलेज था कि सर्जरीज़ का और मतलब किस तरीके से दवाइयाँ, कौन सी दवाइयाँ किस बीमारी में खानी है, किसके काम आती है, ऐसी बहुत सारी चीज़ें उन्होंने चरक संहिता में बताई है। बहुत सारे उपाय बताए, देसी नुस्खे बताए हैं जिससे बहुत बड़ी बड़ी बीमारियों के भी इलाज इन्होंने ऑलरेडी बता चुके थे। तो ऐसे हेल्थ सिस्टम science पे हमारे यहाँ पर बहुत सारे लोग थे। चरक की एक बात की जाती है, साथ में एक सुश्रुत की बात भी की जाती है। इन्होंने सुश्रुत संहिता लिखी थी जिसके अंदर सर्जरी से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें इन्होंने बताई हैं, है ना। चरक ने आयुर्वेद के बारे में बताया है, चरक जी ने आयुर्वेद के बारे में बताया है, अलग-अलग उपाय बताए हैं, अलग-अलग चीज़ें बताई हैं। और इन्होंने सुश्रुत जी ने क्या-क्या बताया है हमको सर्जरी के तरीके या किस तरीके से की जाती है, क्या नहीं की जाती है, इन्होंने इनके सुश्रुत संहिता में बताया है। तो ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, तो हमने सारा कुछ कवर कर लिया। क्या क्या literature कवर कर लिया, science कवर कर लिया, आर्किटेक्चर कवर कर लिया, culture कवर कर लिया। तो ये एंशिएंट तक का हमारा पूरा हिस्सा इसके अंदर हमने देखा है। मेडिवल का भी हम पूरा देखेंगे जब हमारा मेडिवल की स्टोरीज, राजपूत डायनेस्टी है ना, और चोला डायनेस्टी और मुगल, दिल्ली सल्तनत, ये सब खत्म हो जाएगा। उसके बाद में हम आखिरी में मेडिवल आर्ट एंड culture भी अच्छे से पूरा कवर कर लेंगे, ठीक है। तो अभी तक क्या ये वाला जो टाइम पीरियड था उसके अंदर इतनी सारी चीज़ें हमको देखने को मिली थी एंशिएंट वाले में। सब कुछ Magnet Brains की वेबसाइट पे अवेलेबल है, मेरे नाम पे आप जाइएगा, बाकी सारा कुछ भी आपको सारा कुछ एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। मेरे नाम पे आप जाएंगे सारा कुछ आपको मिल जाएगा। स्क्रॉल करिएगा, इस इंटरफेस में आप सारी चीज़ें वीडियोस जो है वो देख सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट है, no subscription, no package. Timing थोड़ा सा चेंज हो गया है, शाम को वीडियो आने की बजाय अब आपको सुबह मेरे वीडियोस देखने को मिलेंगे। अच्छे से वीडियो देखिएगा, एकदम बढ़िया से नोट्स बना के, नहा धो के या बिना नहाए धोए भी बैठो, लेकिन फोकस से पढ़ाई करना, सारी चीज़ें बहुत आसानी से समझ आ जाएगी। लाइव सेशंस हम लोग बहुत जल्दी करवाएंगे जिसके अंदर हम पुराने ईयर के क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे, मैं आपको तरीके बताऊंगी, एमसीक्यूज हम लोग बहुत सारे कवर करेंगे। लेकिन पहले हमारा ये पूरा पार्ट कंप्लीट हो जाए जिसके अंदर हम सारे बेसिक कंसेप्ट समझ लें। एमसीक्यूज तो हम ऐसे ही बना लेंगे, कुछ पंद्रह एक दिन का या दस पंद्रह दिन का हम लोग टाइम रखेंगे जिसके अंदर लाइव सेशन ही हम लोग लिया करेंगे और आपके लिए अलग अलग चीज़ें लेके आएंगे ताकि आपकी प्रिपरेशन और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए। जो बच्चे कंसर्न्ड है कि सोलह जनवरी तक मैम हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, बिल्कुल हो जाएगा, उसके पहले हो जाएगा, चिंता मत करो, जितना आता जा रहा है इतना पढ़ते जाओ। अगर अच्छा लगा है तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगले लेसन में।